हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिस्ट्री के फोर्थ लेसन के Maharashtra before the times of Shivaji Maharaj इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। So here are the question answers. Before starting it I want to request you कि सभी स्टूडेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक एंड शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो सके। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द फॉलोइंग चार्ट। यहाँ पर हमें देखिए विलेज, कस्बा, परगना, ऐसे हमें थ्री जो है अलग-अलग डिविजन्स दिए हैं, उनके अकॉर्डिंग हमें यह टेबल फिल करना है। इसमें फर्स्ट हमें पूछा गया है what it means, village means क्या होता है, तो हम लिखेंगे स्मॉल विलेज। कस्बा means big village and pargana is group of villages. Second है ऑफिसर्स, तो विलेज या मौजा में कौन से ऑफिसर्स थे? पाटिल और कुलकर्णी। कस्बा में शेटे महाजन एंड परगना में देशमुख देशपांडे। थर्ड है इसका एग्जाम्पल पूछा है, मौजा का या विलेज का एग्जाम्पल आएगा बावधान, कस्बा का वाई और परगना का पुणे। ठीक है, next question write the meanings. यहाँ मीनिंग्स पूछे हैं। फर्स्ट है Budruk. The word Budruk and Khurd are use to show that the two villages are different. The original town is Budruk and the new one is Khurd. For example Vadgaon Budruk and Vadgaon Khurd. ये लेसन में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आप लेसन भी देखिए। नेक्स्ट है Balut. There were various artisans in the village. They had hereditary rights regarding their occupations. The peasants gave a share of their agricultural products to the artisans for the services they rendered to the village community. This share was known as balut. बलूता या बलूत। ये जो सिस्टम में हमने लेसन में अच्छी तरह से देखा है कि विलेज में जो भी आर्टिजन्स रहते थे वह अपनी सर्विसेज फार्मर्स को देते थे और उसके बदले में फार्मर्स, फार्मर्स जो है उनको एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट देता था। तो एक वस्तु या एक थिंग हम दूसरे को देते थे और दूसरे से अपनी ज़रूरत की थिंग लेते थे, बदल कर लेना, इसे ही बलूता सिस्टम कहा जाता था। नेक्स्ट है वतन। Watan is an Arabic word. In Maharashtra, it is used to refer land for which the holder does not have to pay revenue. तो वतन जो है एक अरेबिक वर्ड है, Maharashtra में ये यूज़ किया जाता था उस होल्डर के लिए जिसके पास लैंड होती थी और जो लैंड होल्डर रहता था उसे रेवेन्यू पे नहीं करना पड़ता था, जिसे वतन कहते थे, और लैंड होल्ड करने वाले को वतनदार कहते थे। Now question three, find out and write. People from Africa who had settled along the Konkan coast line, जो अफ्रीका से आए और कोंकण कोस्ट लाइन में सेटल हुए वो कौन थे? The Siddi of Africa. The author of Amrut Anubhav, Amrut Anubhav के ऑथर कौन थे? संत ज्ञानेश्वर। संत तुकाराम्स प्लेस, संत तुकाराम की प्लेस थी Dehu village near Pune.
फोर्थ है ही कंपोज्ड भारूड। भारूड किसने लिखे थे? तो संत एकनाथ ने। Fifth, he explain the importance of physical fitness. Physical fitness किसने बताई? रामदास स्वामी ने। वुमेन संट्स, वुमेन संट्स कौन कौन से हुए? तो संत सोयराबाई, संत निर्मलाबाई, संत मुक्ताबाई, संत जनाबाई, संत कान्होपात्रा, संत बीनाबाई, बहिनाबाई, सॉरी संत बहिनाबाई, संत सियूरकर। इसमें से जो है संत कान्होपात्रा एंड संत सियूरकर, ये हम नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। Write about these personalities and their work in your own words. अभी हमें यहाँ पे कुछ पर्सनालिटीज़ हैं, उनके जो है काम बताने हैं। इसमें फर्स्ट है Sant Namdev. He was a great sant of Warkari movement. He performed excellent kirtans as well. He awakened the sense of equality in man and woman belonging to all caste through the medium of kirtans. जो संत नामदेव थे वो वारकरी मूवमेंट के ग्रेट संत थे। उन्होंने बहुत अच्छे कीर्तन्स बोले हैं और उन्होंने लोगों में जागृति फैलाई, लोगों में एकता लाई। मैन एंड वुमन एक ही हैं, कास्ट और क्रीड कुछ नहीं होता, यह सब चीज़ें उन्होंने सिखाई। He went up to the Punjab propagating, वो पंजाब में गए और वहाँ पर उन्होंने अपने थॉट्स बताए। His compositions are included in Guru Granth Sahib of Sikh, और सिखों के गुरु ग्रंथ साहिब में भी उनके जो कंपोजिशंस हैं। He built a memorial to Sant Chokha Mela at Pandharpur, और उन्होंने एक मेमोरियल चोखा संत चोखा मेला की याद में पंढरपुर में बनवाया। Sant Dnyaneshwar, he was a great sant in Warkari movement. ये वारकरी मूवमेंट के बहुत महान संत थे। He wrote the Bhavartha Deepika और ज्ञानेश्वरी, उन्होंने भावार्थ दीपिका और ज्ञानेश्वरी लिखी। He also compose the Amrit Anubhav, उन्होंने अमृत अनुभव का कंपोजिशन किया, मतलब रचना की। He preached the importance of path of devotion through his work and compositions. He showed a simple way of worship and conduct which the common people could follow easily. उन्होंने लोगों को बिल्कुल सहजता से भगवान में विश्वास करने करना सिखाया। His Pasaidan in Dnyaneshwari uplifts the mind. उनका जो पसायदान है ज्ञानेश्वरी है वो हमें हमारे माइंड को ऊपर उठाती है, मतलब हमें अच्छा ज्ञान देती है। नेक्स्ट है Sant Eknath. He was a great sant of the Bhakti movement in Maharashtra. His compositions are many. इनके कंपोजिशन भी बहुत हैं संत एकनाथ के। दे इंक्लूड अभंगा, जिसमें अभंगा आते हैं, गौलन है, Bharud etcetera. He has stated Bhagwat Dharma in detail. उन्होंने भागवत धर्म डिटेल में बताया and in a simple manner, बहुत सरल तरीके से बताया। His Abhanga show the warmth of devotion. He was a teacher of people in the true sense of term.
ये जो थे बहुत अच्छे अभंग वगैरह बोलते थे, बता, सुनाते थे और बहुत अच्छे टीचर, मतलब अच्छी बातें बताने के लिए बहुत अच्छे टीचर थे। He heavily criticise those who hated other religion, और जो अदर रिलीजन के बारे में कुछ कहते थे तो ऐसे लोगों को वो क्रिटिसाइज़ करते थे। संत तुकाराम है, he belong to Dehu near Pune. Sant Tukaram Pune के पास जो देहू है वहाँ के थे। हिज कंपोजिशंस और abhangas are very pleasing and lucid. उनके अभंगास और कंपोजिशन बहुत सुंदर हैं। His Gatha is precious treasure of Marathi language. He ask us to find God by showing love to to the unhappy and tormented in a way by throwing in the river Indrayani the documents of the loans of that people had borrowed from him and freed many poor families from the bonds of loan. उन्होंने हमें बताया कि जो गरीब और दयनीय लोग हैं उन पर हमें दया करनी चाहिए तो हमें सच में भगवान मिलते हैं, मतलब सच में हम भगवान की भक्ति करते हैं। इसी तरह उन्होंने अपने पास जो भी लोगों के लोन के पेपर्स थे वह सब इंद्रायणी नदी में छोड़ दिए, यानी फेंक दिए, जिससे कि लोगों को उन्होंने लोन से मुक्त कर दिया। He criticise the hypocrisy and superstition in the society in very strong terms. He stress that devotion should be coupled with morality. और उन्होंने जो भी हिपोक्रेसी थी समाज में, सुपरस्टिशन था, उनको दूर करने के लिए बहुत क्रिटिसिज्म किए और उसके बाद उन्होंने फिर डिवोशंस भगवान की तरफ भक्ति के मार्ग पे चलने के लिए कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why were droughts a great calamity for the people? Droughts बहुत बड़ी आपदा क्यों बनी लोगों के लिए? तो a great famine occurred in Maharashtra in 1630 common era. People were greatly distressed due to this famine. देखिए उस समय Maharashtra में सूखा पड़ा था 1630 में और लोग बहुत डिस्ट्रेस हो चुके थे। There were severe scarcity of food grains, अनाज की बहुत कमी हो गई थी। एंटायर फैमिलीज वर डिस्ट्रॉयड, बहुत सारी फैमिलीज डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। और cattles and farm animals died, cattle और फार्म भी, जो फार्म एनिमल्स थे, कैटल्स थे, वो सब मर रहे थे। एग्रीकल्चर वर डिवास्टेटेड, खेती भी ख़त्म हो चुकी। The famine put an end to the industries, और फेमिन की वजह से इंडस्ट्रीज़ भी लगभग ख़त्म हो चुकी थी। All financial transactions came to standstill, और सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो थे वह भी ख़त्म हो चुके थे। तो ये हमारे क्वेश्चन आंसर्स हैं। नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट लेसन का रहेगा, वो आप ज़रूर देखिए।